Hello friends, daybydaywithchitra में आपका स्वागत है। आज बनाएंगे बहुत ही टेस्टी सा और हेल्दी सा laddu जो आप सबको बहुत ही पसंद आने वाला है। बस कह सकते हैं कि छोटा पैकेट और बड़ा धमाका है ये। आप इसको बनाएंगे और खाएंगे तो आपका दिल खुश होने वाला है और आप अंदर से फिट होने वाले हो। उसके लिए ये देखिए गैस जलाया है, उसमें हमने एक बड़ा चम्मच अजवाइन डाली है। आपको पता है कि अजवाइन गैस एसिडिटी से बचाता है, ब्लोटिंग से बचाता है हमारे लिए। अंदर ये गर्म होता है तो जो न्यू मदर्स होती हैं उनके लिए ये बहुत ही फ़ायदा करता है। अंदर सारी जोड़ों के दर्द को सबको आराम दिलाता है। हम जो भी बना रहे हैं laddu उसमें ये बहुत फ़ायदा करने वाला है। गैस एकदम धीमी रखनी है और इसको धीमा धीमा करके हमें इसको इस तरह से भून लेना है। ये देखिए इस तरह से कलर चेंज हो जाएगा, तब हटा लेना है। अब हमें ये लेनी है सौंफ। ये है मोटी वाली जो सौंफ है वो यूज़ कर रहे हैं, उसे भी हमें बहुत धीमी गैस पे भून लेना है। ये जो, अ, लेडीज़, अ, फीड कराते हैं उनके लिए बहुत फ़ायदा करता है, आंखों के लिए बहुत अच्छा होता है ये। ये आप हम उसमें डालेंगे, ये सारी चीज़ें बहुत ही फ़ायदा करने वाली। इसको भी धीमी गैस पे भून लेंगे इस तरह से कलर चेंज होने तक। इसके बाद में इसको हम निकाल लेंगे। अब हम ये डालेंगे कद्दू के बीज, या इनको भी हमें धीमी गैस पे ही सा-, भूनना है। सारी चीज़ों को हमें गैस एकदम धीमी पे ही भूनना है। ये भी बहुत फ़ायदा करती है स्किन के लिए, हेयर के लिए, और, अ, ये एंटीऑक्सीडेंट होता है, बहुत ही फ़ायदा करता है। वो सारी चीज़ें जो हमने इसमें डाल दिया, इसमें से कोई भी स्किप ना करे, हर चीज़ डालें इसमें। ये देखिए ये हमने कद-, उसके, अ, सनफ्लावर सीड ले लिया है, इसके भी बेनिफिट बहुत ज़्यादा हैं। कुछ इसमें हम ये देखिए खरबूजे के बीज भी डाल दे रहे हैं, उन उसको भी आपको पता है कि बहुत ही फ़ायदा करता है। जब भी हेल्दी होता है ये, इन सबको हमें धीमी गैस पे भून लेना है। इसके बाद में इस तरह से निकाल लेना है। अब हम ये सफ़ेद वाले तिल डाल रहे हैं। आपको पता ही कि कैल्शियम से भरपूर होता है ये, जोड़ों के दर्द और गठिया में बहुत राहत देता है, स्किन में और से, अ, फ़ायदा करता है ये। ओमेगा थ्री, नाइन और सिक्स होता है, फैटी एसिड होता है इसमें, बहुत ही फ़ायदा करता है। और ये हमने अभी देखिए मखाना लिया है, ये भी कैल्शियम से भरपूर होता है, ये बहुत ही फ़ायदा करता है। इसको भी हमें धीमी गैस पे भून लेना है बिना घी के। और ये देखिए रोस्ट हो गया, इसको निकाल लेंगे। अब हम ये देखिए, अ, नारियल का बुरादा ले रहे हैं। आपके पास अगर बुरादा नहीं हो तो आप ये गोला लेके उसको कस लें और उसको भी धीमी गैस पे भून लें। हमें इनका मॉइस्चर हटाना है। कोकोनट में लॉरिक एसिड होता है जो मुंह के बैक बैक्टीरिया को किल करता है, हमारी स्किन हेयर के लिए फ़ायदा करता है। आप इसे ज़रूर डालें। इसके बाद में हमने ये देखिए काजू ले लिया है, ये भी हमारे, अ, हेयर और स्किन के लिए बहुत फ़ायदा करता है। जितने भी नट्स होते हैं वो हमें सब बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा करते हैं, वो हमने सब इनमें डालें। इसके देखिए कलर इसका थोड़ा सा चेंज हो जाएगा, इसके बाद हटा लेना है। हमने फिर बादाम लिया है, बादाम वेट लॉस में बहुत फ़ायदा करता है, हेयर और स्किन में फ़ायदा करता है। इसमें बहुत विटामिन और एनर्जी से भरपूर होता है, ये बोन्स के लिए बहुत ही हेल्दी होता है, आप इसको ज़रूर डालें। फिर हमने काजू, फिर ये देखिए पिस्ता ले लिया है थोड़ा सा। इसमें से अगर कोई भी नट्स आप नहीं डालना चाहते हैं तो वो ना डालें, उसके बिना भी ठीक रहेगा ये।
इसके बाद ये देखिए हमने गोंद ले लिया है। गोंद के बेनिफिट के बारे में तो बताने की ज़रूरत ही नहीं है, हर कोई जानता है कि ये बहुत ही फ़ायदा करता है। kamar dard, jodo ke dard हर किसी में फ़ायदा करता है। इसको हम थोड़ा सा हल्का सा कूट लेंगे, छोटा छोटा, फिर थोड़ा थोड़ा करके इसको हम इस तरह से भून लेंगे, फूल जाता है और इसके बाद में इसको डालेंगे। ये हमारे laddu में बहुत ही आ, अच्छा है। इसके बाद में ये देखिए हम एक कटोरी के करीब 500 ग्राम के करीब आटा होगा, आधा किलो के करीब इसको ले रहे हैं। इसे हमें बहुत धीमी गैस पे इसको भूनना है, धीरे धीरे करके। इसको भूनने में हमें थोड़ा टाइम लगेगा, आठ से दस मिनट भी लग सकता है। धीमी गैस पे जब कलर इसका हल्का चेंज हो जाएगा, खुशबू आने लगेगी, तो हमें पता चल जाएगा कि हमारा आटा भुन गया है। इस तरह से आटा हमारा भुन रहा है। तब तक हमने जो भी ये देखिए लिए थे सारे बीजों को हम ये ग्राइंडर में डाल के इनको पीस लेंगे। हमें इनका पाउडर बना लेना है और आप चाहें तो थोड़ा हल्का सा दरदरा रख सकते हैं, क्रंच वाला, पर पाउडर बना लेंगे, laddu बहुत अच्छा बनता है। इस तरह से देखिए सारी चीज़ें पिस गई हैं, इनको हम एक दूसरे बर्तन में निकाल लेंगे। इस तरह से अब हमने जितने भी ये नट्स हैं इनको भी भूना था, उनको सबको भी हम पीस लेंगे, इनका भी हमें पाउडर बना लेना है। ये देखिए इस तरह से हो गया। इसको भी हम वो जो अभी निकाला था उसी के साथ इसको मिक्स कर देंगे, इसी में डाल देना है। हमने जो गोंद लिया था इसको हमें इसको भी ग्राइंडर में डाल के थोड़ा सा पीस लेना है और इसमें मिला देंगे। बहुत ही सारी चीज़ें बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा करती हैं, कब्ज से राहत दिलाता है, हमारी स्किन के लिए अच्छा होता है। ये देखिए एक चम्मच हमने इसमें भी आटे में जो भून रहे हैं उसमें हल्दी डाल दी है, एक बड़ा चम्मच मेथी दाना है उसका पाउडर डाल दिया है हमने। इसके बाद ये देखिए एक बड़ा चम्मच सोंठ पाउडर डाल दिया, क्योंकि ये सोंठ के laddu बना रहे हैं, ये हमारे लिए बहुत अच्छा है। जो न्यू मदर्स है अभी बनी उनके लिए तो ये laddu रामबाण है। उनके अंदर जितनी भी दिक्कत हुई होती है सारी दिक्कतों में बहुत फ़ायदा करता है। जोड़ों के दर्द में आराम मिलता है, अंदर से हम जितनी भी एनर्जी चाहते हैं वो सब हमें मिलती है। एक से दो laddu आप रोज़ खाएंगे तो ये बहुत ही फ़ायदा करता है। इस तरह से इसको हमें भून लेना है। इसके बाद में जब कलर चेंज हो जाएगा तो इसको हमें हटा लेना है। इसके बाद में देखिए गुड़ ले लिया है, 500 ग्राम के करीब गुड़। जितना हमें आटा लेना है उतना ही गुड़ लेना है। इसके बाद में हमें देखिए गुड़ चढ़ा देंगे, इसके गुड़ से बना रहे हैं और दो ग्लास पानी डाल दिया। गैस धीमी रखनी, धीमा धीमा करके जब तक ये इसको थोड़ा थिक हो जाएगा तब तक पकाना है। लगभग पानी डेढ़ ग्लास करीब रह जाए तब इसको आप अगर चम्मच से देखेंगे तो ये थोड़ा थिक सा ऊपर से गिरेगा और ड्रॉप जो है उसका थोड़ा एक एक करके गिरेगी, थोड़े रुक रुक के, तो आप समझ जाए कि हमारा ये देखिए इस तरह से कि गुड़ पक गया है। तब आपको हटा देना है, तब तक पका लेना है ताकि सारी चीज़ें हम भून के डाल रहे हैं ताकि हम इसको एक दो महीने तीन महीने तक रख सकें, हमारे laddu ये ख़राब नहीं होंगे। हर चीज़ भून के और बहुत कायदे से डाली। और अब हम ले रहे हैं इसमें वन फोर्थ कप के करीब ये सरसों का तेल है। ये इन लड्डुओं में एक नई जान डालेगा, ये बहुत फ़ायदा करता है। हमारे यहाँ जब भी बच्चा आ, किसी भी लेडी को होता है तो ये laddu बनाए जाते हैं। इसको धुआं आने तक इसको गर्म कर लेना है, फिर हम इसको इसमें यूज़ करेंगे, जो भी हम बनाएंगे। आप इस तेल को इसमें ज़रूर डालें। जो भी न्यू मदर होती है, जिनको जोड़ों का दर्द रहता है, नसों में दर्द रहता है, वो ये laddu खाएं, उन्हें बहुत ही फ़ायदा करेगा ये। और आप मुझे कमेंट ज़रूर करेंगे आके और मुझे बताएंगे कि ये laddu आपको कितना फ़ायदा किया। इसमें वो सब चीज़ें हैं जो हमारे शरीर के लिए, स्किन के लिए फ़ायदा करती हैं। न्यू मदर जो फीडिंग करा रही हैं उनके लिए ये बहुत अच्छा है, वो इसको बनाएं और खाएं। ठंड में ये बहुत हमारे बड़ों के लिए और सबके लिए बहुत ही अच्छा है। अब इस तेल को हम इस सारे मसाले के साथ इसमें मिक्स कर देंगे और मिलाएंगे। आप इसको ज़रूर खाएं। बस एक चीज़ का ध्यान है, प्रेग्नेंट लेडी जो भी है वो इसको ना खाएं, क्योंकि इसमें सारी गर्म चीज़ें हैं, इसलिए उनके लिए मना है। लेकिन बाकी और सब लोग इसको खा सकते हैं। वेट लॉस में भी ये बहुत ज़्यादा फ़ायदा करता है। अंदर की सारी जो भी प्रॉब्लम्स होती है उनको ये दूर करता है, इसलिए आप इस laddu को ज़रूर बनाएं और खाएं। ये आपको एनर्जी से भरपूर रखेगा। देखिए गुड़ हमारा जो पक गया था वो थोड़ा सा ठंडा हो गया, अब उसको हम छान के डालेंगे इसमें, क्योंकि उसमें कुछ कुछ कभी कभी होता है, कुछ कण होते हैं जो हमारे सारे जो भी हम टेस्ट बनाते हैं। ये देखिए थोड़ा सा गंदगी निकली है, वो ख़राब कर देता है उसको, इसलिए आप जब भी इसमें डालें तो हमेशा थोड़ा सा इसको छान के डालें। हमने जितना आटा लिया है उतना ही गुड़ लिया है। आप अगर थोड़ा मीठा ज़्यादा खाते हैं तो आप उसको गुड़ की क्वांटिटी को बढ़ा सकते हैं, या आप अगर चाहें तो इसको चीनी से भी बना सकते हैं, पर इसके हेल्थ बेनिफिट गुड़ के साथ अगर आप बनाएंगे तो ज़्यादा है। इसको हेल्दी बनाने के लिए हमने इसको गुड़ डाला है, इसलिए आप इसमें गुड़ ही डाल के बनाएं तो आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा करेगा। और गुड़ और जो भी चीज़ें इसमें पड़ी है, अगर इनमें से कुछ चीज़ें जो आपके पास नहीं है तो आप उनके बिना भी बना सकते हैं। और इस तरह से देखिए, और जैसे अगर आप गुड़ से नहीं बनाना चाहते तो चीनी से भी बना सकते हैं। ये उतना ही अच्छा laddu बनके तैयार होगा। इसमें वो सारी चीज़ें हैं जो हमें अंदर से एनर्जी देंगी हमें। ये देखिए, अगर अभी आप तक अभी तक मेरा चैनल आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर ले। हम इस तरह की अच्छी अच्छी रेसिपीज़ लाते रहते हैं। ये देखिए सारी चीज़ों को बहुत अच्छे से मिक्स करके हमें इस तरह से laddu बना लेने हैं। और हमारी recipe अगर आपको पसंद आ रही हो तो इसको लाइक करें, शेयर करें अपने फैमिली और फ्रेंड्स में, ताकि और भी लोग इसके बेनिफिट को उठा सकें और इस laddu को बनाएं और खाएं और वो आपको thank you कहें, क्योंकि आपने उनको ये जानकारी दी है, आपने उनको बताया है कि आप इस तरह का laddu बनाएं और खाएं। ये बहुत ही फ़ायदा करेगा। अभी ठंड बहुत दिन चलने वाली है, अभी ठंड है, आप ये बना लेंगे तो अभी बहुत दिन काम आने वाले हैं, बहुत दिन तक चलते हैं। आप वैसे भी बना के खाएंगे, बस इतना ध्यान रखिए कि इसको बहुत ज़्यादा ना खाएं। आप दिन में एक या दो laddu खा लें सुबह उठ के, और दूध के साथ खा लें या बाद में पानी पी लें, आप किसी के साथ भी खा सकते हैं। फ़ायदा ये बहुत करे, जोड़ों के दर्द या न्यू मदर के लिए बहुत ही बेनिफिट है, उसको ज़रूर बनाएं खाएं। Okay friends, thank.